गुड मॉर्निंग भाइयों, राम राम। आदाब, कैसे हैं आप सब? और गुड मॉर्निंग। जैसे सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक का सैर का मज़ा है ना, वैसे ही सुबह सुबह कबूतरों की बात का भी अलग मज़ा है। मैं भी सैर से निकला था और सैर से आके इधर कबूतरों की तरफ़ आ गया। तो एक बात जो कल की दिमाग में चल रही थी, मेरे भाइयों को बहुत प्रॉब्लम आ रही है कि Khudde saf यानी लॉफ्ट साफ़ यानी पिजन का रूप क्लीन करने के बाद उनके यहाँ बीमारी आ जाती है। छः छः महीने, साल साल, चार चार महीने साफ़ नहीं किया, जब वो साफ़ करते हैं तो बीमारी आ जाती है। वो बीमारी आने का रीज़न जो है, वो सबसे बड़ा रीज़न ये है कि आपने इतने महीने साफ़ ही नहीं किए। चलो, वो कोई दिक्कत नहीं। अब जब हमने साफ़ किए तो हमने उनको अच्छी तरह से साफ़ नहीं किया भाइयों, इस बात को बड़े ध्यान से सुनना। अच्छी तरह से साफ़ क्यों नहीं किया? जब आप साफ़ करते हो, उसे खुरचते हो तो नीचे जो चार चार छः छः महीने वाली जो बिठे होती है, वो पाउडर बन चुकी होती है। आप अपनी तरफ़ से तो बहुत अच्छी तरह से साफ़ करते हो, लेकिन आप उसको छोड़ देते हो। और जब आप कबूतर अंदर करते हो तो वही उसमें जो चूरा पूरा वो लोग निकाल के, जो कि एक बीमारी का रूप बन चुके होते हैं। कई तो खाद बनने की एक्टिविटी पे चल रहे होते हैं, खाद बनने वाली होती है, कुछ उसमें चेंजेस हो रहे होते हैं, कुछ तरह के कीड़े पैदा हो चुके होते हैं और वो हमारे कबूतर उनको जल्दी उठाते हैं। तो भाई उसी टॉपिक पे बात करनी है हमने, जो मैंने आपके सामने पिक शो हो रही है डिस इन्फेक्ट है, यानी जो Khudde को साफ़ करने के लिए, यानी साफ़ करने के बाद स्प्रे करने के लिए इसके अंदर वो ताकत है, जिससे आपके कबूतर उस तरह बीमार नहीं होंगे, बिट्ठे आपकी जो है वो बीमारी नहीं फैलाएगी। लेकिन ये डिफरेंट है। पहले हम बात करेंगे कि हमने जब Khudda saf करना है तो सारे कबूतर बाहर निकाल देने हैं। गौर से सुनिएगा, आपने उसको साफ़ किया, पत्ती दे खुलचा, झाड़ू मारा, जैसे किया, उसके बाद आपने क्या करना है, आपने उसमें डालना है पानी उस Khudde में। वैसे तो मेन तरीका यही है कि अगर पानी निकालने का रास्ता नहीं रखा तो पानी निकालने का रास्ता रखो और उसको अच्छी तरह से धो। पर अगर आप उसे नहीं धो पाते तो कोई बात नहीं, पानी डाल के गीला पोचा और वो जो पानी आप डाल रहे हो उसके अंदर आपने क्या डालना है, अगर आपके पास ये है विरकन तो डालो, अगर ये अभी आपके पास नहीं है फॉर एग्जांपल तो आपके पास डेटॉल होगा, है ना, डेटॉल होता है वो डालो, फरनैल डालो और सिरका जरूर डालो। ये तीनों चीज़ें डाल के आप वहाँ पे गीला पोचा मारो, उसको इतनी अच्छी तरह से आप साफ करो। और गीला करने को मैंने क्यों बोला, गीला करने को इसका क्या बोला कि जब उसमें झाड़ू मारते हैं वो उड़ता है, वो जो भूरा भूरा बना होता है उड़ता है, हम जब तक बाहर जाते हैं वो हवा में होता है और फिर दस मिनट बाद फिर से नीचे आके बैठ जाता है। तो हमने गीला करके उसे साफ करना है और ये तीनों चीज़ें जरूर डालनी है अगर आपके पास विरकन नहीं है मेरे भाइयों। जब तक आप उस पर अच्छी तरह से सिरके का, डेटॉल का और हल्की फरनैल का पोछा नहीं मारोगे, उसके अंदर से वो कीड़ा, वो बीमारी नहीं जाएगी।
वैसे तो आदत डालो कि खुडे लॉफ साफ़ करने की। दूसरा, जब बच्चे पल ले भाइयों, तब बिल्कुल साफ़ ना करना। इस बात का बहुत ध्यान देना, अगर साफ़ करना है तो दस दस परसेंट करके करो। थोड़ा आगे का साफ़ किया, फिर थोड़ा आगे का साफ़ किया, फिर थोड़ा आगे से साफ़ किया। जितना एरिया साफ़ किया, उसमें हल्का सा पोछा मार दिया। दस पंद्रह दस पंद्रह परसेंट करते हुए होली होली तरीका तो वैसे यही है। और अगर आप छः छः चार चार महीने बाद साफ़ कर रहे हो, कबूतर को बाहर निकाल दिया तो फिर उसमें बाल्टी पानी डाल दो, गीला हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगी, आराम से वो साफ़ हो जाएगी। कोने जो होते हैं, जब हम सफ़ाई करते हैं भाई ध्यान दीजिएगा, जो कोने होते हैं, कोने पे बहुत हल्का हल्का पाउडर चिपका होता है और वो बहुत महीने पुराना पाउडर होता है और वही जब उड़ के आगे की तरफ़ आता है और जानवर आप कभी अंदर छोड़ो तो खुद ही थोड़ी देर बाद पंद्रह मिनट बाद इधर उधर कोने पे मुँह मारते हैं। उन्हें वो लगता है कि ये हमारे काम की चीज़ है। लेकिन जब आपने ये सब कर दिया, पोछा मार दिया और जब जानवर आपने अंदर करने हैं, मेरी बात गौर से सुनिएगा, मिट्टी ज़रूर रख दीजिए कि जानवर के अंदर अगर तलब मचेगी उस चीज़ की तो वो मिट्टी पे मुँह मारे। ठीक है ना? वो मिट्टी पे मुँह मारे और ये जो आपने सारी एक्टिविटी करनी है ना भाइयों, इसमें एक चीज़ ध्यान आपने रखनी है कि साफ़ करने के बाद कबूतर को दाना नहीं देना अंदर, उस दिन तो। या तो पहले दाना दे के बाहर निकाल दो, बाहर दाना कर दो, उस दिन मत देना, क्योंकि वो दाना ही बहुत नुकसान करता है। वो जब हम दाना डालते हैं और ट्रे से इधर उधर गिरता है या ज़मीन पे डालते हैं, वो दाना ही सबसे बड़ी प्रॉब्लम करता है, वो पानी ही सबसे बड़ी प्रॉब्लम करता है। कोशिश कीजिए घंटे बाद पानी रखिए, क्योंकि सफ़ाई करते टाइम बहुत से कण हवा में उड़ रहे होते हैं, बहुत पुरानी मिट्टी होती है और वो नीचे आ जाती है। तो इन थोड़ी से दो तीन पॉइंट ही है बस कबूतर को बाहर निकालना। बच्चे पल ले तो साफ़ नहीं करना, बच्चे अंदर होते हैं, उनके अंदर वो मिट्टी चल जाती है नाक मुँह में। बच्चे जब पल ले तो बच्चों वाला नहीं करना, उड़ने वाला तो हर हफ़्ते आदत डालो। फिर भी अगर आपको करना पड़ रहा है तो जानवर बाहर निकाल के दाना वगैरह करके, ठीक है, दाना बाहर करना है, दाना करके बाहर निकालो, साफ़ करके आधे पौने घंटे बाद अंदर कर दो और घंटे तक उस देखो कबूतर कैसे रिएक्ट कर रहे हैं, उसके बाद आपने पानी डालना है। और हमारे विरकन ये दुनिया का सबसे बढ़िया डिसइनफेक्ट है भाइयों। ये आप स्प्रे करते रहो पंद्रह पंद्रह दिन बाद, आपके कबूतरों में बीमारी नहीं आएगी। बीमारी आ रही है तो एक एक दिन बाद करो, कॉस्टली ज़रूर है, लेकिन अगर तीन चार जने मिलके मैं आपको फिर बताऊँ, इन चीज़ों में बहुत मार्जिन है, thirty to seventy percent margin होता है। जब भी कोई चीज़ खरीदिए बारगेनिंग ज़रूर कीजिए, चाहे ऑनलाइन ख़रीद रहे हैं किसी दोस्त से या शॉप पे करें, बारगेनिंग ज़रूर कीजिए। बीस बीस चालीस चालीस परसेंट तक आराम से मार्जिन है इसमें, कई चीज़ों पे तो साठ साठ सत्तर सत्तर परसेंट मार्जिन है। बारगेनिंग कीजिए, दो चार जने मिलके लीजिए, ज़्यादा क्वांटिटी में लीजिए। ये आप दो चार पाँच जने मिलके लेंगे, दो साल की इसके एक्सपायरी पीरियड देख के लीजिए, अपने आप ही चलेगा। ये बैठे हुए कबूतरों पे भी आप कर सकते हो दोपहर के टाइम। खुड्डा नहीं साफ़ करना चाहते हर दूसरे दिन, तीसरे दिन आप एक बार स्प्रे कर दो, वरना पंद्रह पंद्रह दिन बाद आप स्प्रे करते रहो। शेड्यूल बना लो, आदत डाल लो, आपके खुड्डे में बीमारी नहीं आएगी। और अगर बीमारी आ रही है, लग रहा है बीमार हो रहा है तो एक एक दिन छोड़ के करो। और जब खुड्डे साफ़ करते तो उसके बाद इसके पोचा मारो, सारे बर्तन इससे साफ़ करो भाइयों, ठीक है ना। कॉस्टली ज़रूर है। और दूसरी बात मैं आपको एक और चीज़ बताऊं, इंडिया में जो मेडिसिन बनती है जिसके ऊपर हैंड की फ़ोटो लगी है, मुर्गी की फ़ोटो लगी है भाइयों, वो हमारे कबूतरों के लिए बिल्कुल सेट है। ये मत देखो कि उस पर कबूतर की फ़ोटो लग के आएगी, सिर्फ आपने उसका जो ताकत, उसमें जो मेडिसिन की जो उन्होंने डोज दी है वो आपने फिफ्टी परसेंट पर लेके आनी है, क्योंकि मुर्गी हमारे कबूतरों से बड़ी होती है। तो कंफ्यूज मत हो, ठीक है ना। कोई कंपनी वाला कबूतर की फ़ोटो लगा के भेज देता है तो आप उसकी तरफ भागना शुरू कर दो, ये गलती मत करो। इंडिया में बहुत अच्छा प्रोडक्ट बनता है, इंडिया की आई वी आर आई बहुत अच्छा काम करती है, इसके लिए बहुत अच्छी चीज़ें हैं। लेकिन डालने का, दवाई को यूज़ करने का तरीका समझो। दवाई सस्ती महंगी से कुछ नहीं होता, आपको यूज़ सही करना आना चाहिए। और मेरे भाइयों, वीडियो पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब करो, वीडियो लाइक करो, प्लीज़ शेयर करो सभी भाई। शुक्रिया, आदाब।